नए iPhones लॉन्च होते ही हमें सभी iPhones पर एक सॉफ्टवेयर अपडेट देखने के लिए मिलता है, लेकिन गाइस वो सॉफ्टवेयर अपडेट को करने के बाद हमें क्या होता है कि अपने ओल्ड डिवाइस होते हैं, जितने भी iPhones होते हैं उनमें छोटी छोटी प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलती हैं। लेकिन गाइस जो रिसेंटली ओल्ड होते हैं, जैसे कि 14 से पहले 13 आया था, तो 13 की सीरीज में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने के लिए मिलेंगी। आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि 13 सीरीज में हमें इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्यों देखने के लिए मिल रही हैं। कुछ लोगों का कैमरा सही से वर्क नहीं कर रहा, कुछ लोगों को आईफोन बहुत ज़्यादा ओवरहीट हो रहा है और गाइस battery health भी बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो रही है। क्या एप्पल का इसके पीछे कोई मास्टरमाइंड है? इस बात को क्लियर करने के लिए मैं कुछ यूट्यूबर्स की आपको एग्जांपल देना चाहूंगा, जैसे कि Saurabh Joshi, explore the unseen और गाइज अरुण पवार और Ajju triple zero eight. So guys ये जितने भी यूट्यूबर्स हैं ये ज़्यादातर जो रिकॉर्डिंग करते हैं वो अपने आईफोन से ही करते हैं। और गाइज अगर आप इनकी रिसेंट वाली वीडियोस देख रहे हो तो आपको कैमराज में प्रॉब्लम देखने के लिए मिल जाएगी कि कैमरा सही से काम नहीं कर रहा। और जब भी आई नए आईफोन लॉन्च होते हैं तो ये अपने ओल्ड डिवाइस से ही रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं और आपको ये भी कहते नज़र आ जाएंगे कि गाइज हमारा जो आईफोन का ओल्ड वाले आईफोन का कैमरा है ये अच्छे से काम नहीं कर रहा जब से हमने सॉफ्टवेयर अपडेट किया है या फिर जब से नए आईफोन लॉन्च हुए हैं। सो गाइज इन यूट्यूबर्स की एग्जांपल मैंने आपको इसीलिए दिया है क्योंकि आपने भी इनकी कोई ना कोई वीडियोस तो देखी होगी जिसमें इन्होंने कैमरे का जिक्र किया होगा कि कैमरा में प्रॉब्लम आ रही है। और गाइज अब हम बात करते हैं कि हमें प्रॉब्लम क्यों देखने के लिए मिल रही है iPhones में। सो गाइज इसका सबसे बड़ा रीज़न है नए iPhones का लॉन्च होना, क्योंकि गाइज आप एक बात ध्यान से अगर नोट करोगे कि आपको iPhone 13 series में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है, उससे पुराने iPhones में कम प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन प्रॉब्लम्स तो सब में ही हैं। और गाइज 13 सीरीज में इसीलिए ज़्यादा प्रॉब्लम्स दी जा रही हैं क्योंकि एप्पल को ये बात बहुत अच्छे से मालूम है कि जिन लोगों के पास iPhone 13 series के iPhones हैं, इन लोगों ने ये आईफोन्स नए ही बाय किए होंगे, इनके पास ये आईफोन से सेकंड हैंड या रिफर्बिश नहीं है। और गाइज यही वो लोग हैं जो iPhone 14 series पर स्विच कर सकते हैं। और गाइज इसीलिए मुझे लगता है कि ये प्रॉब्लम्स हमें दी जा रही हैं, लेकिन गाइज हो सकता है कि इस जगह पर मैं गलत भी हूँ। और गाइज आपका क्या है ओपिनियन, प्लीज़ हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और अगर आपको भी आईफोन में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम हम आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करेंगे। सो गाइज ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और गाइज एक बात मैं आपको बतानी भूल गया कि जिन लोगों को भी ये प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो ये प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी सॉफ्टवेयर अपडेट की मदद से। एक, एक से दो सॉफ्टवेयर अपडेट आने के बाद आपकी प्रॉब्लम्स को एप्पल ही सॉल्व कर देगा। सो गाइज ज़्यादा डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है।